नमस्कार दोस्तों, Mountain Coaching Classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करते हैं फिजिक्स के एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में जिसका नाम है यांत्रिकी mechanics. Mechanics के अंदर वैसे तो जो है ना सात आठ जो है ना छोटे छोटे टॉपिक आते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मापन के बारे में। मापन होता है मेजरमेंट। मेजरमेंट के अंदर सबसे पहली बात आती है कि राशि क्या होती है, क्वांटिटी क्या होती है। तो राशि होती है जिसे हम जो है ना संख्या के रूप में, जिसे संख्या के रूप में जो है ना प्रकट किया जा सके उसको हम जो है ना राशि कहते हैं। जैसे जनसंख्या है, जैसे आयु है, जैसे वस्तु का भार है, जैसे लंबाई है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है, तो जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है डेमोग्राफी। क्या कहलाता है? डेमोग्राफी कहलाता है। जनसंख्या का अध्ययन क्या होता है? डेमोग्राफी होता है। तो राशि क्या होती है? राशि होती है जिसे संख्या के रूप में जो है ना प्रकट किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल जनसंख्या है, आयु है, वस्तु का भार है, लंबाई है। जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? डेमोग्राफी कहलाता है। तो फिजिक्स के अंदर जो है ना भौतिक राशियां आती हैं, फिजिकल जो है ना क्वांटिटी आती हैं। फिजिकल जो क्वांटिटी होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं। अब physical quantity दो प्रकार की कौन सी होती हैं? तो एक तो कौन सी होती है? अदिश होती है। एक कौन सी होती है? सदिश राशि होती है। अदिश राशि को हम जो है ना Scalar quantity कहते हैं और सदिश राशि को हम जो है ना vector quantity कहते हैं। तो अदिश राशि वो होती है जिसके अंदर केवल और केवल जो है ना परिणाम होता है। अदिश राशि के अंदर जो है ना कभी भी जो है ना डायरेक्शन नहीं होती, केवल और केवल क्या होता है? परिणाम होता है। सदिश राशि वो होती है जिसमें परिणाम भी होता है और दिशा दोनों हो, जिसमें क्या हो, परिणाम व दिशा दोनों होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? सदिश राशि कहते हैं। अब एग्जाम्पल आते हैं, कई बार क्वेश्चन पूछता है, जैसे सीपीओ के अंदर पूछ लिया है, क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि नहीं है। चार ऑप्शन दे दिए, वेग दे दिया, विस्थापन दे दिया, बल दे दिया, फोर्स दे दिया, द्रव्यमान। तो कौन सी सदिश राशि नहीं है? तो द्रव्यमान नहीं है। तो इस प्रकार से जो ना हमें याद करनी होती है। अब एग्जाम्पल देखते हैं कि जो सदिश राशि होती हैं और अदिश राशि होती हैं, ठीक है, उनके बारे में देखते हैं। तो अदिश राशि के अंदर हमें जो है ना चार ध्यान में रखनी है, ऊपर वाली चार, ठीक है, द्रव्यमान, घनत्व, विद्युत धारा और दाब को जो है ना ध्यान में रखना है। बाकी जिसके अंदर भी जो है ना वह आ जाए और जो है ना ब आ जाए, बाकी वो सभी कौन सी राशि होती हैं? तो वो सभी जो है ना सदिश राशि होती हैं। कौन सी राशि होती हैं? सदिश राशि होती हैं, केवल जो है ना चार को छोड़कर। चार कौन सी हैं? द्रव्यमान है, घनत्व है, विद्युत धारा है और दाब है।
बाकी जिसके अंदर भी वह आ जाए या फिर ब आ जाए वो कौन सी राशि होती है? सदिश राशि होती है। जैसे देखो वेग वह है, विस्थापन, बल, संवेग, रेखीय संवेग। देखो यहाँ पर संवेग के अंदर वह, संवेग, रेखीय संवेग के अंदर कोणीय विस्थापन, कोणीय वेग, त्वरण, बल आघूर्ण, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की जो है ना तीव्रता, तीव्रता के अंदर यहाँ पर, और जो है ना ये चुंबकीय के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और चुंबकीय क्षेत्र का प्रेरण। तो जिसके अंदर भी वह आ जाए और वह आ जाए, किसको छोड़ करके? केवल जो है ना चार को छोड़ करके। और वो चार कौन सी कौन सी हैं? तो वो चार हैं, द्रव्यमान है, घनत्व है, विद्युत धारा है और जो है ना दाब को छोड़ करके। बाकी जो है ना सभी कौन सी राशि होती हैं? चार को छोड़ दो, द्रव्यमान, घनत्व, विद्युत धारा और दाब। बाकी के अंदर जिसके अंदर भी वह और वह आता है वो कौन सी राशि होती है? तो सदिश राशि होती है। ठीक है, ये एक छोटी सी ट्रिक है, इससे हम जो इनको क्लियर कर सकते हैं। बाकी देखो अदिश राशि के एग्जाम्पल कौन से हैं? द्रव्यमान है, घनत्व है, विद्युत धारा है, दाब है, गति है, तापमान है, समय है, चाल है, आयतन है, कार्य है और ऊर्जा है। देखो ये क्वेश्चन जो है सीपीओ के अंदर पूछा गया था, द्रव्यमान किस प्रकार की राशि होती है? तो अदिश राशि होती है। गति किस प्रकार की राशि होती है? सीजीएल के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। आयतन जो है ना एचएसएससी के द्वारा पूछा गया है और ऊर्जा जो है ना एसएससी एमटीएस के द्वारा पूछा गया है। उसके बाद में आगे हम बात करते हैं, क्वेश्चन आया था एचएसएससी जो है ना एच सी एस के अंदर पूछा गया था, एचपीएससी के अंदर, कि सदिश एक भौतिक राशि है। तो अभी बताया था सदिश क्या होती है, स का मतलब होता है साथ में, जिसके अंदर दिशा व परिणाम दोनों हो। तो जिसके अंदर परिणाम व दिशा दोनों हो उसको हम क्या कहते हैं? सदिश राशि कहते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो है ध्यान में रखनी है कि जो स्ट्रेन होती है, जो विकृति होती है, वो न अदिश होती है और न ही सदिश राशि होती है। अब जो स्ट्रेन विकृति होती है वो होती है लंबाई के अंदर परिवर्तन अपॉन में क्या होता है, प्रारंभिक लंबाई होता है। तो इसकी विमा होती है अल अपॉन में अल, तो अल से अल कैंसिल हो जाता है, तो इसकी जो है विमा होती है M zero L zero T zero होती है। उसके बाद में मापन का जो है ना टॉपिक जो है ना ये छोटा सा क्लियर होता है। उसके बाद में हम बात करते हैं माप के जो है ना मात्रक कौन से कौन से होते हैं। तो मात्रक जो है ना दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। एक मूल मात्रक होते हैं, एक व्युत्पन्न मात्रक होते हैं। मूल मात्रक जो होते हैं इनकी संख्या जो है ना सात होती है। इनकी संख्या क्या होती है? सात होती है। और व्युत्पन्न मात्रक जो होते हैं वो मूल मात्रकों से बनाए जाते हैं। मूल मात्रकों को मिला करके जो बनते हैं वो कौन से मात्रक बनते हैं? तो व्युत्पन्न मात्रक बनते हैं। और मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है? सात होती है।
अब यहाँ पर देखते हैं कि अस्थायी पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है? सात होती है। तो वो सात कौन से कौन से हैं इसके बारे में हम पढ़ेंगे। मूल मात्रक जो होते हैं वो अन्य मात्रकों से क्या होते हैं? स्वतंत्र होते हैं। अन्य मात्रकों से क्या होते हैं? स्वतंत्र होते हैं। सबसे पहला मात्रक आता है लंबाई। लंबाई का मात्रक क्या होता है? अस्थायी मात्रक जो ना मीटर होता है। लंबाई का जो अस्थायी मात्रक होता है वो कौन सा होता है? तो मीटर होता है। अगर हम बात करते हैं लंबाई को, अगर हम जो है ना दूरी माने, डिस्टेंस माने, तो दूरी की जो ना सबसे लंबी इकाई की बात करते हैं तो वो कौन सी होती है? पारसेक होता है। दूरी की सबसे लंबी इकाई कौन सी होती है? पारसेक होता है। और सबसे जो ना छोटी इकाई पूछता है तो वो कौन सा होता है? फर्मी होता है। तो लंबाई या कहे दूरी की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? फर्मी होती है। और सबसे लंबी इकाई कौन सी होती है? पारसेक होती है। तो पहली इकाई कौन सी होगी? पहला जो है ना मूल मात्रक कौन सा होता है? लंबाई होता है। दूसरा मूल मात्रक है द्रव्यमान। द्रव्यमान का जो मात्रक होता है वो किलोग्राम होता है। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम होता है। और जो द्रव्यमान होता है वो वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी के चाहे किसी भी भाग पर चला जाओ तो जो द्रव्यमान होता है वो हमेशा कांस्टेंट होता है। स्थान बदलने के साथ में जो है ना द्रव्यमान कभी भी जो है ना परिवर्तित नहीं होता है। स्थान बदलने के साथ में जो है ना भार जो होता है वेट, वेट जो है ना बदल जाता है, लेकिन जो द्रव्यमान होता है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। तीसरा मूल मात्रक आता है समय। समय का मात्रक सभी को पता है सेकंड होता है। आइंस्टीन ने जो है ना एक प्रसिद्ध जो है ना सिद्धांत दिया था जिसका नाम है सापेक्षता का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। सापेक्षता का सिद्धांत में जो है समय को जो है ना चतुर्थ विमा, फोर्थ डायमेंशन के रूप में जो है ना प्रयुक्त किया गया है। तो समय पूछे कि समय जो है ना कौन सी विमा होती है, वन डायमेंशन है, टू डायमेंशन है, थ्री डायमेंशन है या फोर डायमेंशन है। तो समय जो होती है वो फोर डायमेंशन है। ये बात किसने बताई? तो किसने बताई थी? आइंस्टीन ने बताई थी। कौन से नियम के अंदर बताई? तो सापेक्षता के सिद्धांत के अंदर जो है ना बताई थी आइंस्टीन ने। उसके बाद में सापेक्षता का सिद्धांत क्या है? सापेक्षता का सिद्धांत कहता है E is equal to M C square होता है। ई यहाँ पर जो है एनर्जी होती है, ऊर्जा होती है। एम यहाँ पर जो है मास होता है, द्रव्यमान होता है, और सी जो होती है वो प्रकाश का वेग होता है, स्पीड ऑफ लाइट होती है इन वैक्यूम, किसके अंदर? वैक्यूम के अंदर होता है। और वैक्यूम के अंदर जो ना स्पीड होती है प्रकाश की वो three into ten raise to power eight metre प्रति सेकंड होती है। Three into ten raise to power eight metre पर सेकंड होती है। निर्वात के अंदर प्रकाश की चाल होती है। एक क्वेश्चन आया है हरियाणा पुलिस जो है फीमेल के अंदर एक क्वेश्चन आया था कि संहति और ऊर्जा के बीच किसने संबंध स्थापित किया। तो अभी बताया है आपको E is equal to M C square. सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो आइंस्टीन ने दिया था, आइंस्टीन ने, ठीक है। संहति होता है द्रव्यमान एम, ऊर्जा होती है ई, ठीक है, तो E is equal to M C square, ये बात किसने बताई थी? आइंस्टीन ने बताई थी। अब समय तो जो है वो तो फोर्थ डायमेंशन होती है। अगर हम बात करें वन डायमेंशनल मोशन कैसा होता है, तो वन डायमेंशनल मोशन कहता है कि कोई भी जो है ना गेंद है उसको जो है ऊपर से नीचे गिरा दिया तो वो जो है ना सीधी आती है, केवल एक एक्सिस की रिक्वायरमेंट पड़ती है। इस प्रकार से हम लेते हैं ना, ये वाई एक्सिस होगी, ये कौन सी होगी, एक्स एक्सिस होगी। तो जिसके अंदर केवल एक एक्सिस की आवश्यकता होती है वो वन डायमेंशन होती है। जैसे कोई गेंद है ऊपर से नीचे गिरा दिया, या फिर जो है ना कोई कार है, कोई जो है ना क्या है कार है, वो जो है ना सीधे रोड के ऊपर चल रही है, तो moving car on straight road, moving car on straight road, ये भी कौन सा डायमेंशन होता है, तो वन डायमेंशन होता है। अब बात करते हैं टू डायमेंशनल मोशन की, तो टू डायमेंशनल मोशन बोलता है, इसके एग्जांपल आते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। कौन सा आता है? प्रोजेक्टाइल मोशन आता है, जिसको हम प्रक्षेप्य गति कहते हैं। हिंदी के अंदर क्या कहते हैं? प्रक्षेप्य गति नाम देते हैं, प्रक्षेप्य गति नाम देते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। मान लो आपने कोई जो है गेंद फेंकी, वो इस प्रकार से ही जाएगी गेंद, ठीक है, तो वो कौन सा मोशन होता है? प्रोजेक्टाइल मोशन होता है। प्रोजेक्टाइल मोशन से दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं कि किसी गेंद को जो है ना किस एंगल से उछाला जाए कि वो जो है ना मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम जो है ना हाइट तक जाए। अगर मैक्सिमम जो है ना हाइट की बात करते हैं तो जो मैक्सिमम हाइट होती है वो 90 डिग्री के ऊपर होती है। किसके ऊपर होती है? 90 डिग्री के ऊपर। कोई वस्तु को अगर हम इस प्रकार से जो है ना सीधा फेंकते हैं तभी वो वस्तु क्या होती है, मैक्सिमम हाइट लेती है। तो मैक्सिमम हाइट के लिए किसकी आवश्यकता होती है? 90 डिग्री से जो है उसको फेंकना चाहिए। दूसरी बात आती है कि जो है ना मैक्सिमम जो है ना डिस्टेंस के लिए, मैक्सिमम जो है ना डिस्टेंस जो है ना वो तय करें, तो किसी, किसी वस्तु या फिर कहें कि गेंद को जो है ना किस एंगल से मारा जाए कि वो जो है ना अधिकतम दूरी तय करे, तो वो एंगल होता है 45 डिग्री के एंगल से, ठीक है। तो दो क्वेश्चन है, किसी गेंद को किस एंगल से मारा जाए कि वो अधिकतम दूरी तय करे, मैक्सिमम रेंज जो है ना वो तय करे, तो मैक्सिमम रेंज के लिए 45 डिग्री होता है और मैक्सिमम हाइट के लिए 90 डिग्री होता है। टू डायमेंशन का दूसरा एग्जाम्पल आता है सर्कुलर मोशन है। सर्कुलर मोशन है, कोई व्यक्ति है वो वर्तीय गति के अंदर जो है ना चक्कर लगा रहा है, तो कौन सा डायमेंशन होता है? टू डायमेंशनल मोशन होता है। अगला आता है पोजीशन टाइम ग्राफ आता है। कौन सी चीज आती है? पोजीशन टाइम ग्राफ आता है, पोजीशन टाइम ग्राफ। अब देखो पोजीशन टाइम ग्राफ क्या होता है, तो देखो टू डायमेंशन के लिए क्या होता है कि दो एक्सिस की जरूरत होती है, एक एक्स एक्सिस होती है, एक वाई एक्सिस होती है, ठीक है। तो इस तरफ मान लो हमने पोजीशन मान ली, इस तरफ हमने जो ना टाइम मान लिया। तो इसके अंदर क्या होता है, मान लो कोई बिंदु यहाँ पर है, दूसरा बिंदु जो है ना यहाँ पर है, तो इसको इस प्रकार से जो है ना मिलाते हैं, तो ये पोजीशन टाइम ग्राफ होता है कि जो है ना अलग अलग टाइम है, दो, एक टाइम यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, तो उसी के अंदर जो है ना पोजीशन केवल एक है। तो ये क्या होता है, पोजीशन टाइम ग्राफ होता है। पोजीशन टाइम ग्राफ के लिए हमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की जरूरत होती है, जहां पर दो एक्सिस की जरूरत हो उसको हम टू डायमेंशन मोशन कहते हैं।
थ्री डायमेंशनल मोशन होता है जिसके अंदर एक्स वाई और जो है जेड की आवश्यकता होती है। जिसके अंदर क्या होता है, एक्स वाई और जो है जेड की आवश्यकता होती है, उसको हम जो है थ्री डायमेंशन मोशन कहते हैं। थ्री डायमेंशन मोशन के एग्जाम्पल आते हैं, कोई पक्षी आकाश के अंदर उड़ रहा है, फ्लाइंग बर्ड है, गैस के मॉलिक्यूल हैं, जिग जैग का मोशन है, और एरोप्लेन का मोशन जो होता है वो किस प्रकार का मोशन होता है, तो वो थ्री डायमेंशनल मोशन होता है। और फोर्थ डायमेंशन की बात करते हैं तो वो कौन सा होता है, फोर्थ डायमेंशन के अंदर आता है समय। फोर्थ मूल मात्रक आता है विद्युत धारा। विद्युत धारा को जो ना हम करंट कहते हैं। विद्युत धारा को क्या कहते हैं, करंट कहते हैं। करंट का जो ना मात्रक होता है वो एम्पियर होता है। करंट का मात्रक कौन सा होता है, एम्पियर होता है। अब दूसरी बात आती है कि करंट को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो मापक यंत्र जो होता है वो एमीटर होता है। और एमीटर को हमेशा जो है श्रेणी क्रम के अंदर जोड़ा जाता है, जिसको हम कहते हैं सीरीज के अंदर जो है ना जोड़ा जाता है। तो एमीटर जो होता है उसको हमेशा जो है श्रेणी क्रम के अंदर सीरीज के अंदर जोड़ा जाता है। ये जो है ना कॉम्बिनेशन किसका है, सीरीज का है। ये यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस आर वन है, यहाँ पर रेजिस्टेंस जो है are to है, और ये जो है हमने यहाँ पर जो है एमीटर को जोड़ रखा है। तो एमीटर हमेशा किसके अंदर जुड़ता है, श्रेणी क्रम के अंदर जुड़ता है। कई बार क्वेश्चन आता है कि किस क्रम के अंदर जो है ना मैक्सिमम जो है ना प्रतिरोध, अधिकतम जो है ना प्रतिरोध होता है, श्रेणी क्रम, समानांतर क्रम, तो किसके अंदर होता है, तब हमारा आंसर रहेगा श्रेणी क्रम के अंदर क्या होता है, प्रतिरोध हमेशा जो है ना ज्यादा होता है। और कई बार क्वेश्चन आता है कि श्रेणी क्रम के अंदर जो है ना घरों के उपकरण कौन से कौन से जुड़े होते हैं, तो एक तो जो है ना एमसीबी को जोड़ते हैं। एमसीबी होती है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। तो एमसीबी जो होती है घरों के अंदर वो किस क्रम के अंदर जुड़ी होती है, तो श्रेणी क्रम के अंदर जुड़ी होती है। और दूसरा होता है फ्यूज वायर। कौन सी चीज होती है, फ्यूज वायर होता है। तो फ्यूज वायर भी किसके अंदर जुड़ा होता है, तो श्रेणी क्रम के अंदर जुड़ा होता है। उसके बाद में अगला है कि विद्युत धारा जो है ना उसको आई से डिनोट किया जाता है। विद्युत धारा को किससे डिनोट किया जाता है, आई से डिनोट किया जाता है। और विद्युत धारा होती है आवेश अपॉन में जो है समय होता है कि किसी तार के अंदर जो है एकांक समय के अंदर जो है कितना आवेश बह रहा है उसको हम जो है करंट कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। तो विद्युत धारा बराबर होती है आवेश अपॉन में जो है समय होता है। आवेश का मात्रक जो है कूलाम होता है, समय का मात्रक क्या होता है, सेकंड होता है। और जो समय होती है वो फोर्थ डायमेंशन होती है। ये बात किसने बताई थी, तो आइंस्टीन ने बताई थी। किस नियम के अंदर बताई थी, तो सापेक्षता के सिद्धांत के अंदर बताई थी। उसके बाद में पांचवा जो है मूल मात्रक वो कौन सा है, तापमान है। तापमान का जो अस्थायी मात्रक होता है वो केल्विन होता है। तापमान का अस्थायी मात्रक कौन सा होता है, केल्विन होता है। केल्विन के साथ में जो है कभी भी जो है डिग्री का प्रयोग नहीं होता। केल्विन के साथ में कभी भी जो है डिग्री का प्रयोग नहीं होता। दूसरी बात, केल्विन कभी भी जो है नेगेटिव नहीं हो सकता है। केल्विन जो होता है वो पैमाना कभी भी जो है नेगेटिव नहीं हो सकता है। कई बार क्वेश्चन आता है कि परम शून्य तापमान कितना होता है, तो वो जीरो केल्विन होता है। परम शून्य तापमान कितना होता है, तो जीरो केल्विन होता है। वहीं अगर हम बात करते हैं सेल्सियस के अंदर तो दो, माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच डिग्री सेल्सियस होता है।
अब पानी की जो एक खासियत होती है कि पानी जो है वो एक ऐसा बिंदु होता है, ऐसा टेम्परेचर होता है और एक ऐसी निश्चित जो है दाब होती है जिसके अंदर जो है जिसके अंदर पानी तीनों अवस्था के अंदर पाया जाता है, ठोस के अंदर भी होता है, तरल के अंदर भी होता है और गैस के अंदर भी होता है। तो उसके लिए हमें जो है ये कंडीशन चाहिए, टेम्परेचर कितना चाहिए, 0.01 डिग्री सेल्सियस, और 0.01 डिग्री सेल्सियस जो होता है वो बराबर होता है दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः डिग्री एक छः जो है ना केल्विन के बराबर होता है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः केल्विन के बराबर होता है। और उसके लिए हमें जो है ना 600 पास्कल जो है ना दाब की आवश्यकता होती है। तो ट्रिपल पॉइंट क्या होता है? ट्रिपल पॉइंट होता है जहाँ पर जो पानी है वो तीनों अवस्था में पाया जाता है, ठोस में, द्रव में और जो है ना गैस के रूप में पाया जाता है। लेकिन उसके लिए दो कंडीशन होती हैं। उसके लिए टेम्परेचर जो चाहिए वो चाहिए zero point zero one degree Celsius या फिर केल्विन के अंदर कहें तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः केल्विन, और उसके लिए दाब की आवश्यकता होती है 600 पास्कल दाब की आवश्यकता होती है। वहीं अगर बॉडी टेम्परेचर की बात करते हैं तो डिग्री सेल्सियस के अंदर सैंतीस डिग्री सेल्सियस या फिर एग्जैक्ट कहें तो छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस होता है। फारेनहाइट के अंदर अठानवे पॉइंट छः डिग्री फारेनहाइट होता है, केल्विन के अंदर जो है तीन सौ दस केल्विन होता है। वही अगर हम जो है रूम के तापमान की बात करते हैं, कमरे का सामान्य तापमान जो है ना सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होता है। उसके बाद में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि जो है जल का क्वथनांक है, तो सभी को पता है जल का क्वथनांक कितना होता है, सौ डिग्री सेल्सियस होता है। ये जो है ना ऑडिटर लोक, लोकल जो है ना ऑडिट डिपार्टमेंट एचएसएससी के द्वारा जो है ना पूछा गया है। तो जहां पर पानी जमता है उसको हम जीरो डिग्री सेल्सियस कहते हैं, हिमांक बिंदु कहते हैं, और जहां पर उबलता है उसको सौ डिग्री सेल्सियस जो है ना क्वथनांक कहते हैं। तो जल का क्वथनांक कितना होता है, सौ डिग्री सेल्सियस होता है। अगर वहीं पर बात करें रोमर के अंदर जो है जल का क्वथनांक कितना होता है, तो अस्सी डिग्री रोमर होता है। सेल्सियस के अंदर सौ डिग्री सेल्सियस होता है। फारेनहाइट के अंदर दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट होता है, और केल्विन के अंदर तीन सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच केल्विन होता है पानी का जो है ना क्वथनांक। ठीक है, पानी का क्वथनांक अगर रोमर में पूछता है तो अस्सी डिग्री रोमर है, सेल्सियस के अंदर पूछता है तो सौ डिग्री सेल्सियस है, फारेनहाइट के अंदर पूछता है तो दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट है, केल्विन के अंदर पूछता है तो तीन सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच केल्विन है। छह नंबर पर आता है ज्योति तीव्रता। ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है कैंडेला। कैंडेला को जो है सी डी से दर्शाया जाता है। तो सिक्स्थ, सिक्स्थ नंबर का जो मूल मात्रक है वो कौन सा है, कैंडेला है। ज्योति तीव्रता है, ज्योति तीव्रता का जो मात्रक होता है वो कौन सा होता है, कैंडेला होता है। सेवंथ और जो है लास्ट जो मूल मात्रक है वो है पदार्थ की मात्रा। किसी भी पदार्थ की मात्रा मापने के लिए जो है मोल का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है, मोल का। एक मोल पदार्थ की वह मात्रा है जिसके अंदर जो है तत्वों, परमाणु या अणु आदि की संख्या जो है छह पॉइंट जीरो दो तीन गुना दस की पावर दो तीन हो होती है, उसको हम जो है क्या कहते हैं, वन मोल कहते हैं। और यही संख्या क्या होती है, एवोगाड्रो नंबर होती है। तो एवोगाड्रो नंबर कौन सा होता है, तो six point zero two three into ten raise to power twenty three होता है।
अब मूल मात्रक तो हमने पढ़ लिए कितने प्रकार के हैं, सात प्रकार के हैं। अब संपूरक होते हैं, कंप्लीमेंट्री जो है ना, दो मात्रक क्या होते हैं, कंप्लीमेंट्री होते हैं, संपूरक होते हैं। एक होता है रेडियन, एक होता है स्टेरेडियन। तो रेडियन के अंदर जो है ना हम समतल कोण मापते हैं। समतल कोण किसके अंदर मापा जाता है, तो रेडियन के अंदर मापा जाता है। और ठोस कोण जो होता है वो किसके अंदर मापा जाता है, तो स्टेरेडियन के अंदर मापा जाता है। उसके बाद में व्युत्पन्न मात्रक की अगर हम बात करते हैं तो व्युत्पन्न मात्रक क्या कहता है कि जिन्हें जो ना मूल मात्रकों के संयोजन से व्यक्त किया जा सके। बताया था मूल मात्रक क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं। व्युत्पन्न मात्रक क्या होते हैं, जिन्हें जो है ना मूल मात्रकों के संयोजन से जो व्यक्त किया जाता है। जैसे क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल क्या होता है, एरिया क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई होती है। तो इसका सही मात्रक होगा मीटर का स्क्वायर, क्योंकि लंबाई किसके अंदर मापते हैं, मीटर के अंदर, चौड़ाई किसके अंदर मापते हैं, तो मीटर के अंदर। तो इसका जो है ना जो मात्रक होगा सही मात्रक वो क्या होगा, मीटर स्क्वायर होगा। इसी प्रकार से आयतन है, आयतन क्या होता है, किसी वस्तु की जो है लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई, ठीक है, एल गुणा बी गुणा एच होता है, उसको हम जो है ना आयतन कहते हैं, वॉल्यूम कहते हैं। तो वॉल्यूम का सही मात्रक क्या होता है, मीटर का क्यूब होता है, क्योंकि लंबाई किसके अंदर मापेंगे, मीटर के अंदर, चौड़ाई किसके अंदर मापेंगे, मीटर के अंदर, ऊंचाई किसके अंदर मापेंगे, मीटर के अंदर। तीसरा जो व्युत्पन्न मात्रक है वो होता है घनत्व होता है, डेंसिटी होता है। डेंसिटी होता है वो होता है मास अपॉन में वॉल्यूम। मास का मात्रक होता है किलोग्राम, द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है किलोग्राम अपॉन में वॉल्यूम, वॉल्यूम का मात्रक अभी बताया था मीटर का क्यूब। तो घनत्व का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम अपॉन में मीटर का क्यूब होता है, किलोग्राम अपॉन में मीटर क्यूब होता है। उसके बाद में चाल की अगर हम बात करते हैं तो स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है। डिस्टेंस जो है ना दूरी किसके अंदर मापते हैं, मीटर के अंदर, और समय किसके अंदर मापते हैं, सेकंड के अंदर। तो चाल का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड होता है। वेग के अंदर बात करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम होता है। देखो स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है, और वेग क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम होता है। मान लो यहाँ से कोई व्यक्ति इस प्रकार से चला है और जो है यहाँ पर आ गया, तो ये टोटल जो दूरी तय करी उसने, उसको तो हम डिस्टेंस कहते हैं। और जो ना सबसे शॉर्टेस्ट जो दूरी होती है, दो बिंदुओं के बीच की सबसे शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट जो दूरी होती है, सबसे जो ना छोटी दूरी होती है, उसको हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। तो वेग क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम होता है। डिस्प्लेसमेंट का मात्रक भी क्या होता है, मीटर, समय का मात्रक क्या होता है, सेकंड। तो चाल और वेग का मात्रक क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है। त्वरण एक्सेलरेशन होता है चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में change in time, change in velocity upon में चेंज इन टाइम होता है। वेलोसिटी जो है ना वेग का मात्रक कभी बताया था आपको मीटर प्रति सेकंड होता है, अपॉन में सेकंड, टाइम का क्या होता है, सेकंड होता है। तो त्वरण का मात्रक होगा मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होगा। ये एसएससी के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। त्वरण का मात्रक क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। बल की अगर हम बात करते हैं फोर्स, तो फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। मास का मात्रक बताया था आपको क्या होता है, किलोग्राम होता है, और एक्सेलरेशन त्वरण का भी बताया है पीछे मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर जो है बल का मात्रक होगा किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है।
वहीं अगर हम संवेग की बात करें, मोमेंटम की बात करें, तो P बराबर होता है मास इंटू वेलोसिटी होता है। तो मास का मात्रक किलोग्राम, वेलोसिटी का मात्रक होता है मीटर पर सेकंड। तो संवेग का मात्रक हो गया किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकंड हो गया। आवेग को हम इंपल्स कहते हैं। इंपल्स होता है फोर्स गुणा में जो है टाइम ट्रेवल्ड। फोर्स का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। फोर्स जो होता है ना बल, बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। न्यूटन इंटू में समय का मात्रक क्या होता है? सेकंड होता है। तो न्यूटन इंटू सेकंड हो गया। दाब की अगर हम बात करते हैं तो दाब क्या होता है कि कितना फोर्स लगा है और कितने एरिया के अंदर लगा है, कितना फोर्स लगा है, कितने एरिया के अंदर लगा है, उसको हम जो है दाब कहते हैं। तो फोर्स का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। और एरिया का क्षेत्रफल का बताया था आपको, लंबाई गुणा चौड़ाई, तो मीटर का स्क्वायर होता है। तो क्या होगा यहाँ पर? न्यूटन अपॉन में मीटर स्क्वायर होगा। कार्य और ऊर्जा, कार्य और ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? कार्य और ऊर्जा होती है कितना फोर्स लगाया है और उसने जो है जिस वस्तु के ऊपर फोर्स लगा है उसने कितनी डिस्टेंस जो है तय की है, तो वो क्या होता है? कार्य होता है। तो W बराबर होता है F इंटू में D, डिस्प्लेसमेंट हो गया, डिस्टेंस हो गया। तो फोर्स का मात्रक क्या होता है? न्यूटन, और डिस्टेंस का मात्रक क्या होता है? मीटर। और जो है ना कार्य का मात्रक पूछे तो उसको हम जो है जूल कहते हैं, और ऊर्जा का मात्रक पूछे तो उसको भी हम क्या कहते हैं? जूल कहते हैं। शक्ति का मात्रक आता है, लास्ट है शक्ति का मात्रक। तो पावर, पावर होता है वर्क डन, कितना जो है ना कार्य किया है, कितने समय के अंदर किया है, वो उसकी शक्ति होती है। तो कार्य का मात्रक कभी बताया था जूल होता है, अपॉन में टाइम का मात्रक क्या होता है? सेकंड होता है। टीजीटी साइंस के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया, कोणीय संवेग का मात्रक क्या होता है? कोणीय संवेग का मात्रक क्या होता है? तो कोणीय संवेग होता है रैखिक संवेग गुणा में लंबवत दूरी होती है। रैखिक संवेग जो होता है ना, P बराबर होता है, मोमेंटम क्या होता है? P बराबर m इंटू में V होता है, m इंटू में V, m का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम होता है, वेलोसिटी का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। देखो m का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम होता है, इंटू में वेलोसिटी का मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड होता है, और लास्ट में लंबवत दूरी है तो वो क्या होता है? मीटर होता है। दूरी के, दूरी को किसके अंदर मापते हैं? मीटर के अंदर। तो इसका मात्रक हो जाएगा kilogram into metre square upon में सेकंड, ऑप्शन सी रहेगा। ये जो है टीजीटी के अंदर जो है पूछा गया क्वेश्चन है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जो है ना सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।